हेलो प्राइब इसम्स ये अपनी जैन आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने टूप चैनल पर दोस्तो आज की वीडियो आपके लिए काफी स्पेसल है GST में HSN Code, SSC Code डालना mandatory है according to rule 46 and 49 अगर आप GST invoice, GST return में HSN Code mention नहीं कर रहे हैं तो आपको जल्दी प्रोब्लम आने वाली है नोटिस भी आ सकता है आपको यहाँ पर आज एक तरीका बताने वाला हूँ कि अगर आपको प्रोब्लम आती है कि HSN Code कैसे सर्च करें तो यह official website है GST की आप note कर लिजेगा www.gstcouncil.gov.in तो आपको एक बार यहाँ पर Google पर लिखकर भी दिखा देता हूँ कि आपको क्या सर्च करना है इस website पर आप कोई भी यह वाली website है इससे आप कोई भी HSN Code या HCC Code सर्च कर सकते हैं और इस पर डाटा है वो अपडेट होता रहता है time to time जैसे हो चेंज होता है तो यहाँ पर अपडेट हो जाता है देखें यहाँ साइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है इधर right में यहाँ पर लिखा होगा HSN या SSC Code यह latest updated है बिलकुल और जब आप इस पर सर्च करेंगे तो आपको क्या करना है अगर goods में category लेनी है तो goods यहाँ से सर्च करेंगे service पर लेनी है तो service यहाँ से आपको सर्च होके data मिल जाएगा सबोज कीजिए आपको यहाँ पर rate में confusion आता है कि कुछ ऐसी item होती है जिन पर 5%, 18%, 12% अलग अलग rate हो सकते हैं तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं सबोज कीजिए मैंने आप लिखा iron उसके बाद search पर click करेंगे तो यहाँ पर इस statement आजा iron लिखा होगा वो आपके सामने highlight होके आ जाएगा तो आप यह देख लीजिएगा आप किस category में fold कर रहे हैं उसके साब से आप अपने rate को जो है identify करके properly invoice पर भी और GST return में भी दोनों जैसे हम अगर search करें construction की service तो यहाँ पर जैसे construction के अलग-अलग rates है वो सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे देखेंगे तो आप यहाँ से खुद से rate select करके उसको identify कर सकते हैं कि hsn code और ssc code आपका किस category में fold कर रहा है सबसे easy तरीका है website से हलकि इसके लिए प्रीविस वीडियो भी मैंने दिया था जहाँ पर आपको excel मैंने download करके देजी थी तो यहाँ पर आप किसी भी item का search कर सकते हैं अभी हमने यहाँ पर milk का search किया तो यह पूरे सारे products के साब से सारी details यहाँ पर आ गई है और इसमें क्या फायदा है कि आपको किसी fake website से search करने की requirement नहीं है क्योंकि हो सकता है कि आपने गलत rate से tax लगा दियो और फिर बाद में आपको interest और penalty देना पड़े तो बैटर है कि GST की जो official website है उसी सही आप tax rate को search करके अपने invoice और return में mention कर है इसमें GST और income tax compliance भी है और जो daily updates है वो भी उसके अलावा जो registration के वीडियो जहें वह आपको यहाँ पर मिलेंगे basic registration सारे covered है